मालिक अर्जुन कर्गे जी, केसी वेनु गोपाल जी, रंदीप सुर्जेवाला जी, डीके शिवकुमार जी, सिद्धर रमया जी, बीके हरी प्रशाद जी, के एज मुन्यप्पा जी, बीके स्रिन्यवास जी, स्टेज पे कॉंग्रेस पार्टी के वरिष्ट नेता, हमारे प्यारे कार्यकरता, भाईयों और बहनों, करनाटका के युवाओं, प्रेस के हमारे मित्रों, आप सब का यहां बहुत-बहुत स्वाधात नमस्कार, आज मैं, शुरुआत में, मीटिंग के शुरुआत में, करनाटका की जनता से, सीधी बात करना चाहता हूँ, सवाल यह है, कि जब यहां, कुछी दिनों में, कॉंग्रेस पार्टी की सरकार आएगी, तो कॉंग्रेस पार्टी की सरकार, करनाटका के युवाओं के लिए, महिलाओं के लिए, गरीबों के लिए, क्या करेगी, हिमाचल में चुना हुआ, पहले चप्छतिसगर, मद्यप्रदेश, राजस्तान में चुना हुआ, और मुझसे, जो हिमाचल प्रदेश के नेता, चप्छतिसगर के नेता, इन्होंने मुझसे पूछा, कि हमें क्या करना चाहिए, और मैंने उनसे कहा, कि देखिए, आप दो, तीन वाइदे, जन्ता से कीजिए, और जिस दिन, आपकी सरकार बने, पहली क्याबिनेट मीटिंग में, उन वाइदों को, आप पूरा करके दिखाईए, वाइदों में, छे महीने, एक साल, दो साल नहीं लगने चाहिए, जो बड़े वाइदे हैं, उनको पहले ही दिन, सरकार को पूरा कर देना चाहिए, बरवसे कोटन अंतरा, बरवसे हने हीडेर श्लो, मूर्तिंग लो, आर्तिंग लागबार दो, सरकार बने तक्स्रवे, और यही मैं, करनाटक के कॉंगरेस पार्टी के नेताओं से कहना चाहता हूँ, हमने करनाटक की जनता से चार वाइदे किये हैं, ग्रुहा जोती 200 यूनिट मुफ्त में बिजली हर परिवार को, ग्रुहा लक्ष्मी 2000 रुपे हर महीने महिलाओं को, अनभागिया 10 केजी चावल हर परिवार के मेंबर को, हर महीने और सबसे जरूरी युवानिधी, 3,000 रुपे हर महीने करनाटक के हर ग्रेजुएट को 2 साल के लिए, और 1500 रुपे हर महीने डिप्लोमा होल्डर्स को, और इन वाइदों को पूरा करने में 6 महीने एक साल, दो साल नहीं लगने चाहिए, ये वाइदा पहले दिन, पहली कैबिनेट मीटिंग में पूरे हो जाने चाहिए, और कॉंग्रेस पार्टी को, करनाटका की जंता का, और देश की जंता को सीधा मेंसेज देना चाहिए, प्रदान मंत्री को मेंसेज देना चाहिए, कि अगर आप हजारों करोल रुपे, अदानी जी जैसी कंपनियों को दे सकते हो, तो हम गरीबों को, महिलाओं को, युवाओं को पैसा दे सकते हैं, आपने दिल भर के, अदानी जी जैसे लोगों की मदद की, हम दिल भर के, करनाटक के गरीबों की मदद करेंगे, गरीबों की मदद करेंगे, महिलाओं की युवाओं की मदद करेंगे, आप अपना काम करो हम अपना काम करेंगे करनातक में बीजेपी ने क्या काम किया क्या काम किया मैं आपसे पूछ रहा हूँ 40% कमिशन खाया आप करवाने के लिए बीजेपी की सरकार ने करनातक की जंता करनातक के युवाओं करनातक के महिराओं से पैसा चोरी किया जो भी इनों ने किया 40% Commission इनों ने लिया ये सिर्व मैं नहीं कह रहा हूँ Contractor Association ने हिंदुस्तान के प्रधान मंत्री को चिट्टी लिखी और कहा कि करनाटका में 40% Commission लिया जा रहा है प्रधान मंत्री ने आज तक चिट्टी का जवाब नहीं दिया चिट्टी का जवाब ना देने का मतलब कि प्रधान मंत्री ने ये बात मान ली कि 40% Commission करनाटका में लिया जाता है Scams की लिस्ट है School Association ने चिट्टी लिखी Police Sub Inspector Scam हुआ 80 लाक रिश्वत ली गई Assistant Professor Job Scam Engineer Job Scam ये सब आपने सहा है और जब मैंने ये बात Parliament में रखी जब मैंने अदानी जी के बारे में प्रधान मंत्री से सवाल पूछे पहले में आप माई कॉफ कर दिया गया मैंने क्या पूचा प्रधान मंत्री जी आपका अदानी जी से क्या रिष्टा है मैंने Parliament में एक फोटो दिखाई पावल में जिसमें नरेंद्र मोधी अदानी जी के हवाई जहाज में रिलाक्स करते हुए दिखते हैं ऐसे बैठे हैं जैसे वो अपने घर में बैठे हैं मैंने पूछा क्या रिष्टा है फिर मैंने सवाल पूछा कि हिंदुस्तान के एरपोर्ट्स अदानी जी को दिये जा रहे हैं और एरपोर्ट्स देने से पहले सरकार नियम बदलती है क्यों बदला किसने बदला नियम था कि एरपोर्ट चलाने के लिए experience होना चाहिए अदानी जी का कोई experience नहीं है एरपोर्ट चलाने में मुंबाई एरपोर्ट उनके हवाले कर दिया गया जिसका एरपोर्ट था उस पे CBI ED के cases लगा दिये और उससे एरपोर्ट छिनवा दिया और अदानी जी के हवाले कर दिया अस्ट्रेलिया में हिंदुस्तान के प्रधान मंत्री औस्ट्रेलिया के नेता के साथ बेटे हैं उसी मेज पे अदानी जी बेटे हैं उसी मेज पे स्टेक बैंक और इंडिया के चेर्मत के सीनियर नंबर बेटे हैं और उसी के एकदम बाद स्टेक बैंक अधानी जी को हजारों क्रोन रूपे का बैंक ट्रोन दे देता है। मैंने पूछा किस ने करवाया। स्री लंका में पॉट अथोरिटी का एक चेर्मन कहता है कि स्री लंका के राष्ट्रपती ने उससे बताया कि नरेंद्र बोधी ने कहा है कि अधानी जी की मदद करनी है। प्रदान मंत्री बंगलादेश जाते हैं उसके एकदम बाद अधानी जी को कॉंट्राइक मिल जाता है। प्रदान मंत्री इसरेल जाते हैं अधानी जी को डिफेंस कॉंट्राइक मिल जाते हैं पॉर्ट मिल जाता है। ये सवाल मैंने पूछे, मैंने पार्लिमेन में पूछा, अदानी जी की शेल कंपनी है, बेनामी, ये किसकी है, इसमें 20,000 करोन रोपे किसका है, ये सवाल मैंने पूछाू. उसके बाद पहली बार इतिहास में सरकार ने पार्लमंट को नहीं चलने दिया आम तोर से opposition पार्लमंट को रोकती है पहली बार इतिहास में बीजेपी की सरकार ने उनके मंत्रियों ने पार्लमंट को रोका उसके बाद बीजेपी के मंत्रियों ने पार्लमंट में मेरे बारे में जूट बोला कानून में नियम है स्वरीक पार्लमंट में नियम है अगर कोई कोई भी मेंबर दूसरे मेंबर के बारे में बोलता है तो उस member को Parliament पे बोलने का मौका दिया जाना चाहिए कानूने का Parliament का मैंने speaker को दो चिटियां लिखी का की देखिये यह मेरा हॉक है मेरे उपर अरोप उठा रखा गया है मुझे कहना है मुझे जवाब देना है बोलने का मौका नहीं दिया गया उसके बाद में speaker के office में गया मैंने का speaker sir मुझे मौका तो दीजिये जवाब देना का मौका तो दीजिये मुझे आके कहते हैं मैं कुछ नहीं कर सकता आईए मेरे साथ चाहे पिए जिये मैं आपको समझा दूँगा मैंने उनसे का speaker sir आप तो speaker है आप parliament के speaker है जो भी आप करना चाहते हो parliament में आप कर सकते हो आप अपना काम क्यों नहीं कर रहे हो मुझकुरा के मेरी ओर देखते हैं उसके बाद वहाँ नहीं रुके वो नहीं चाहते हैं कि मैं parliament में अदानी जी की बात रखू वो दरते हैं उसके बाद मुझे parliament से disqualify कर दिया ये सोचते हैं कि parliament से मुझे हटा कर धमका कर डरा देंगे मैं नहीं डरता है इन से मैं फिर से मैं फिर से दोराता हूं प्रधान मंत्री जी आपका अदानी जी के साथ क्या रिष्टा है और ये 20,000 करोर रुपए जो शेल कंपनी में हैं वो किसके हैं ये जो बेनामी पैसा है वो किसका है और कहां से आया और जब तक इसका जवाद नहीं मिलेगा तब तक मैं नहीं रुकने वाला हूं मुझे डिस्क्वालिफाइ कर दो जेल में डाल दो कुछ भी कर दो कोई फर्ग नी पड़ता अदानी जी एक चिन है करप्शन के एक चिन है 21 सदी में एक व्यक्ती हिंदुस्तान का पूरा का पूरा इंफ्रस्ट्रक्चर एरपोर्ट, पोर्ट, सरग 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 उठा ले जाता है हजारा करोर रुपे धन जादू से उनकी कंपनी में आ जाता है सबसे जरूरी इंफ्रस्ट्रक्चर defense infrastructure कि company में China का एक director बैठा है अदानी जी की shell company में China का director है बात समझे कोई investigation नहीं होड़ा अदानी जी defense में काम करते है कोई investigation नहीं होड़ा कि भाया आपकी company में China का director कैसे बैठा हुआ है अदानी कोण किसने बठाया इसको क्यों बठाया और फिर ध्यान बठाने की कोशिश करते हैं OPC की बात करते हैं कहते हैं कि मैंने OPC का अपमान किया चलिए आज OPC की बात करते हैं पूरी करते हैं सबसे बड़ा सवाल क्या है अगर हम OPC की बात करते हैं गलेतों की बात करते हैं हिंदुस्तान की लोगों की बात करते हैं तो सबसे बड़ी बड़ा सवाल क्या है सबसे बड़ा सवाल ये है कि किसकी कितनी अबादी है हम जानते हैं कि हिंदुस्तान की सरकार में सेक्रेटरी अगर आप देखें तो गलत आदिवासी और OBC वर्क से सिरफ साथ परसेंट आते ह मतलब हिंदुस्तान की सरकार को हिंदुस्तान की सरकार के रीड की अटी जो है सेक्रेटरी ऑफ गर्मन्ट अविंडिया उस मेंसे सिरफ साथ परसेंट गलत आदिवासी और OBC विर्क से आते हैं तो अगर हम गन बातने की बात करें, अगर हम सब्ता बातने की बात करें, तो पहला कदम ही होना चाहिए कि भाईया, किसकी कितनी अबादी है। कितने OBC हैं, कितने दलित हैं, कितने आदिवासी हैं, अगर सब को भागिदार बनाना है, सब को इस देश की प्रगती में शामिल करना है, तो ये तो मालूम होना चाहिए कि कौन कितने हैं, तो मोधी जी, कास सेंसर्स का डेटा आप रिलीज कीजिए, देश की जनता को पता ये OBC पर अपमान है, आपने OBC की बात की, देश को दिखा दीजिए, देश में कितने OBC हैं, और पिर देश को समझाईए, कि आपके सरकार में, सिरफ 7% सेकरेटरीज, OBC, दलित और आदिवासी में से क्यों आते हैं, दूसरी बात, जो SC और ST का कोटा है, उसको उनकी आदी से प्रपोर्शन कर दीजिए, और तीसरी बात, जो रेजर्वेशन पे आपने 50% का कैप लगा रखा है, उसको हटा दीजिए, फिर बात करते हैं, OBC का अपमान कौन करता है, भाईयों और बहनों, करनाटक में, कॉंग्रेस पार्टी की सरकार आने वाली है, प्रदान म करेगी, मोदी जी ने बैंकों के दर्वाजे, अरब पतियों के लिए खोले हैं, हम बैंक के दर्वाजे, किसानों के लिए, मजदूरों के लिए, छोटे दुकानदारों के लिए, छोटे वी अपारियों के लिए खोलेंगे, कॉंग्रेस पार्टी करनाटका की, करनाटका की सरकार, गरीबों की सरकार किसानों, मजदूरों और छोटे वियापारियों की सरकार बनाएगी. मुझे बहुत खुशी हो रही है कि कॉंग्रेस पार्टी करनाटक में एक हो के लड़ रही है. भाई और बहनों पूरी मज़ॉरिटी कि इसे कॉंग्रेस पार्टी की नियाद इताना है. एक बाद याद रखिए बीजेपी की पूरी कोशिश होगी कि वो 40% कमिश्चन वाले पैसे सरकार को तोड़ने की कोशिश करें. जो पैसा आप से चोरी किया, उसी का प्रयोग करके फिर से आपकी सरकार चोरी करने की कोशिश करेंगे. इसलिए सबसे जरूरी बात कम से कम 150 सीटें कॉंग्रेस को जीतनी चाहिए. इसको कोई ब्रश्का चार का मोका नहीं देना है. आप सब का दिल से बहुत-बहुत धन्यवाद और जो हमारे कारे करता है. कॉंग्रेस पार्टी के बबर शेर है. आप निकल लिए जनता के बीच में जाईए. और 150 सीटें यहां जित्वाईए. धन्यवाद.